और सीधा एक बड़ी खबर आपको बता दे जेटेवेस के मालक नरेश गोयल गरफतार उनको गरफतार कर लिया गया है E.D. ने दिली से उनको गरफतार किया है Money Laundering समेट कई मामलों में शिकंजा जो उन पर कसा हुआ है नरेश गोयल से मुंबई में पूछतार की जा रही है तो आपको बताते काफी वक्त से बंग जेटेवेस के पास अब ये मालक नरेश गोयल उनको गरफतार कर लिया गया है E.D. ने दिली से उनको गरफतार किया है लगतार पूछतार जारी है और मनी लॉंडरिंग समेत कई मामलों में उन पर शकंजा कसा हुआ है तो बड़ी खबर आपको दे रहे है मनी लॉंडरिंग का ये मामला है और जेट एरवेस के मालिक नरेश गोयल की गरफतारी हुई है E.D. ने दिली से गरफतार किया है अब पूस्तार होगी जोन पर आरोप है उसको लेकर अब एक लंबी पूस्तार सलेगी मनी लॉंडरिंग समेत कई मामले हैं जिसमें ये गिरफतारी बेहद एहम मानी जारी है और जेट एरवेस के मालिक है नरेश गोयल इनकी तस्विरे भी आप इस वक्त देख पा रहे हैं E.D. ने दिली से इनको गिरफतार किया है नरेश गोयल से मुंबई में पूस्तार होगी ये सलसिला आप शुरू हो चुका है मनी लॉंडरिंग का मामला है इसके लावा बताया जा रहे है कि कई और मामले है कई और मामलों में भी इन पर आरोप लगे है आरोपों के तहर ये गिरफतारी बेहद एहम मानी जा रही है मुंबई में पूस्ताश नरेश गोयल से E.D. का दफ्तर आप देख सकते हैं लॉंडरिंग समेच कई ऐसे मामले जिसमें अब नरेश गोयल को E.D. के सामने बैठ कर सवालू का जबाब देना होगा पत्रकारता कोई इमोशन नहीं है ना अपना कोई ग्यान देना है और ना कोई विचार थोपना है पत्रकारता क्या है पत्रकारता का मतलब है वो सच जो आपके हित को आगे रखे इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा ये आपका टाइम होगा जगविंदर पठ्याल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट सुमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ एबीपी निउस पर एबीपी निउस आपको रखे आगे एबीपी निउस आपको रखे आगे